हैं सबसे पहल drie संब यहां पेडल को साइब करें चैलcit कर बनाएंगे एक लाइन और लाइन बनाने के लिए सबसे पहली में यहां यहां पर इस उस उसजा रहा हूं जहां पर आपको इंचेंज मीअ और इस four फिश में दिखेंगे तो सब पहली मैं half इंच यहां नातोर क дав me यहां पे चोटा से गया जांए आप देख सकते हो तो थो मैं दो यह पर और यहां तो वन इंह यहां दितुर लेना आप सकते हो मातर यहां पर आपको तेन लाइन हें टेशक पर एवन आप देतना यहां ठैक्र नल इंत तरह करना है है और वह अभी है पहले तो वन इंच से यहां पे यहां पे इतना तक उसके बाद हाफ इंच से यहां से इतना तक तो अगर आप इसे अच्छी तरह से देखिऊ तो यह बहुत आसान है आप मेरे साथ इसे बनाओ आपको एसली बन जायेगा आपको क्या करना जो लाइन बड़ा है वहां से तीन लाइन तक टच करना है बस जो लाइन आपको यहां पर दिख रहा है देख सकते हैं तो यहां से आपको तीन लाइन तक टच करना है अनली बस इतना करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है यहां पर गिन लेना कि यह सेवन नमबर तक है या नहीं उ थोड़ा सा time भी ले रहा है लेकिन मेरे को जहां तक लगता है कि अगर आप इसे अच्छे तरह से carefully draw करो तो यह ज़्यादा time नहीं लेगा तो आप इसे clearly देख सकते हो कि मैं इसे कैसे बना रहा हूँ और अगर आप भी चाहते हो कि मैं भी बना पाऊं तो आप इसे अभी मेरे साथ बनाओ तब आप मेरे साथ step by step बना कि इसे practice कर सकते हो और करने के बाद फिर से बना सकते हो ने तो दोस्तों जो step मैं आप भी आपको बता रहा हूँ आप थोड़े देर में भूल जाओगे इसलिए मेरे साथ आप इसे step by step बनाओ तुरंत अभी के अभी तो इससे क्या होगा कि आपका भी practice होगा मेरे साथ देखने से अच्छा है उसे आप practical apply कर रहे हो तो वहाँ पर आपको भी समझ में आएगा कहां पर क्या problem हो रही है तो आप मुझे वह comment करके बता सकते हो ओके और दोस्तों आपको मेरे साथ step by step इसे बनाना अभी के अभी तो आप पैंसिल और पेपर अभी ले ले और स्टार्ट करें मेरे साथ तो इस तरह से दोस्तों हम लोग यहाँ पर lines को joint कर देंगे करने के बाद मैं यहाँ पर आपको दूसरा टेक्निक दिखाऊंगा किस तरह से हम लोग इसे completely ड्रो करेंगे अच्छे तरह से तो दोस्तों सब सब पहले हम लोग इसे इस तरह से बना ले अभी तक दोस्तों आपने देखा कि हम लोग वने नीचे से उपर वहाँ पर बनाया अब हम लोग उपर से नीचे बनाते हुए आएंगे और इसे complete कर लेंगे एक parallel light draw करना जस्ट उसी की parallel जो आपने draw किया और वो उसका भी मैंने आपको point mark करा दिया कि कहां से करना तो अगर आप इसे carefully draw करोगे तो आपको पता भी चलेगा कि कहां से क्या करना और दो तिन बार अगर आपने practice कर लिया तो फिर आपको कोई confusion नी होगा कि हम लोगों को exam में कैसे बनाना है तो यहां पर दोस्तो आपको इसलिए थोगा सा time ले पहली बार में क्योंकि आप भी जाते हैं दोस्तो हम लोगों ने पहले बार में कुछ भी नहीं सीख लिया हम लोगों ने उसे consistent लगातार practice करके सीखा जैसे मान लीजिए आपने पढ़ना भी सीखा तो उसी तरह से सीखा ओके दोस्तो तो हम लोगों ने इसे बना लिया चलिए इसके बाद में आपको दिखाता हूँ दोस्तो कि next step में हम लोगों क क्या करना तो मैं आपको यहां पे दिखा रहा हूँ एक eraser लेना और इस तरह से आपको skill place करके erase कर देना आप यहांपर clearly देख सकते हैं दोस्तों कि ह और हम लोग ने इसे कैसे एरेज किया. अब दूसरे साइट भी सेम हम लोग को अपलाइ करना है. इस तरह से प्लेस करने के बाद हम लोग को जश्ट इस से एरेस कर देना है. तो आपका इस से ज्यादा time नहीं लहाँा क्योंकि मैंने खुद देखा उसके बाद दोस्तोत NewLog यहाँ फिरसे Deswegen को यूस करेंगे और पैंसिल से हम लोग यहाँ पर LINEज ड्रो करेंगे आप देख सकते हैं मैं यहाँ लइन कहाँ पर ड्रो कर रहाँ इसके बाद हम लोगों को 2 line draw करने के बाद छोड़ देना beach way बाने space को ओके, then after हम लोगों को यहाँ पे 2 line draw करना है beach में, and then after एक बड़ा सा नीचे तो दोनों side आपको same draw करना पड़ेगा अभी मैं आपको यह दिखाउंगा कि मैंने इसे कैसे बनाया है और इससे आप भी बना सकते हो जैसा कि मैं आपको दिखा रहा हूँ यहां पे तो इस तरह से दोस्तों हम लोग दोनों साइट दो दो लाइन ड्रो कर लेंगे अंदर में और बाहर में एक बड़ा लाइन बीच वाले गैप में आप देख रहो है यहां पर चुटा हुआ है तो हम लोग इससे डाइट स्किल्स से कंप्लीट कर देंगे ओके छोटा सा आपको टाइम लेगा ज्यादा नहीं क्योंकि आपको वही गैप फिल फुल करना उसके बाद दोस्तों उसके साइट साइट में भी है तो उसे भी आपको थोड़ा सा लाइन ड्रो इसके बाद दोस्तों हम लोगों को यहां पे एक कैप मार्क कर लेना और कितना मार्क करना आप देख सकते हो यह तीसरा लाइन में मार्क होगा यहां से थर्ड लाइन में होके जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने आपको यहां पे किन के भी दिखाया फिर से आप मैं यहां पे से क्लेर लिक और अभी मैं आपको यह दिखाऊंगा कि यह कितना लंबा होगा ओके दोस्तों सो हम लोग इतना लंबा इसे बना के छोड़ देंगे और आफ्टर हम लोग यहां से इस लाइनिंग को जॉइन करेंगे ओके जैसे कि आप देख सकते हो इसके बार दोस्तों लोग और यहां से एक लाइन ड्राव करना तो चलिए वह भी मैं आपको दिखाता हूं बनाने के बाद दोस्तों आफ्षिλο के सीथ में यहां पर आपको दो पैललेल लाइन बनाना ओकी और इतना लंबा होना जाई है जैसा कि आप देख रहा हो इसके बाद दोस्तों आपको उपर में भी इसी तरह से 3-line dot कर लेना 3-line पे, okay, dot mark करने के बाद हम लोगो को यहां पर और एक line बनाना तो उसे कैसे बनाएंगे चलिए वो भी मैं आपको दिखाता हूँ दोनों साइड आपको same draw कर लेना दोस्तों इस तरह से mark करके अब हम लोग इसे use करेंगे सबसे पहले तो मैं यहां पर एक straight line बनाऊंगा, इतना लंबा, okay उसके बाद मैं यहां पर छोटा सा एक gap भी छोड़ोंगा, क्योंकि मुझे एक parallel line बनाना है जो इस parallel वाले line में join हो, चलिए वो भी मैं आपको दिखाता हूँ इसके बाद आपको यहां से इसे fold करते हुए, डायेट इस वाले line में join करना हो, तो इसको भी आप बढ़ा सकता है, थोड़ा सा increase करके यह आप direct free handle इसे join कर सकते हो, इस तरह से join करने का बात दोस्तों हम लोगो को यहां से इस line को बना लेना है, और बना के इसे complete कर लेना है, अब हम लोग इसके चारो और इस box को complete कर लेंगे, एक side एक line draw करके, जैसे हम लोग यहां पर एक line draw करेंगे, अब यह हमारा finish हो गया है, अब हम लोग इसके बाहर side में, जितना भी pipe है, वो सब बनाएंगे, तो उसे कैसे बनाना हो चलिए, वो भी मैं आपको step by step दिखा रहा हूँ, इस तरह से हम लोग एक line draw करेंगे, draw करने के बाद दोस्तों हम लोग इसे fold करते हुए, यहां पे join कर देंगे, free hand, ओके, तो इस एक इस तरह से pipe like structure से बना लेंगे, बनाने के बाद दोस्तों मैं फिर से यहां पे scale का help लोगा, क्योंकि यह सब neat and clean होना चाहिए, तो यहां पे दोस्तों हम लोग इस तरह से place करने के बाद छोटा से gap छोड़ेंगे, और एक line draw कर लेंगे, सेम दूसरे वाले parallel line को थोड़ा छोटा gap छोड़ने के बाद इस तरह से draw करके complete कर लेंगे, इसके बाद हम लोग क्या करना है, simple, इसके seed में एक line draw करना है, okay, मिलाना मत, उसे हम लोग pipe like structure बना के मिलाएंगे, और इस तरह से मिलाने के बाद यहां से आपको seed है, उसे ले जाना है, और ले जाने के बाद दोस् करते हुए, मिला देना, अब यहां पर दोस्तों इसके बीच में एक छोटा सा इस तरह सा आपको बना लेना, बनाने के बाद हम लोगो यहां पर एक line draw करके इसे complete कर लेना, इसके बाद दोस्तों हम लोगो यहां पर fresh dialysis solution का जो jars है, बोतल की तरह जो दिखता है, okay, उसे बना ना उसे बनाने के लिए, हम लोग यहां पर अपने scale को यूज करेंगे, और use करके हम लोग यहां पर दो एंच line draw कर आदेंगे, draw करने के बाद दोस्तों हम लोगो यहां पर दोस्तों है इसी तरह से same 1 बनाना प्लेस करूंगा प्लेस करने के बाद हम लोग दोनों साइट से इस तरह से क्लाइन बना लेंगे बनाने के बाद दोस्तों हम लोग यहां पर डायरेट इसे जोइन करेंगे तो थोड़ा सा मैं यहां पर रेज कर रहा हूं कर यह ज्यादा बड़ा हो जाए इस तरह से आपको द हम लोग यहां पर एरेसर यूज़ करेंगे और इसे बना लेंगे तो आए होब दोस्तों आपने यह सीख लिया चलिए हम लोग बढ़ते आगे और देखते कि क्या-क्या हम लोगों को बनाना है सबसे पहले यहाँ तो आपको ड्रोप लाइक इस्ट्रक्चर दिखा देना इस तरह से क्योंकि यह यूज़्ट टायलैसिस सॉल्यूशन है और यह है डायलैसिस शॉल्यूशन जो उपर की और जाएगा और फिल्टर होके डायलैसिस शॉल्यूशन में आएगा और कहां से जाना है यहां पर आपको एक इंजेक्शन टाइप का सुई निकाल देना है उसे उसके बाद यहां पर पट्टी टाइप का चिपका देना है जो लोगों के हाथ में लग जाएगा ओकी दोस्तों तो यह भी बहुत बड़ा प्रॉब्लम है दोस्तों क्योंकि जिसका एक किड प्रॉसस है वो हर एक व्यक्ति नहीं जेहल पाता जिसी का फाइंसियर प्रॉब्लम है तो किसी का और तो अगर आप एक डोक्टर बनते हो इन फ्यूचर दोस्तों तो लोगों की थोड़ा सा हल्प करना इस मामले में कि उनसे ज्यादा पैसा मत लेना क्योंकि जानते हो आज अगर आप ऐसा करते हो तो मेरा जो हल्फ है आपसे जो मैं हल्फ कर रहां आपको वह एहसान आपका खतम हो जाएगा ओके दोस्तों तो आप अगर यह करते हो तो अच्छी बात है चलिए यह मैं आपको फेस बनाना यहां पर दिखाता हूं किस तरह से हम लोग फेस मिलाने के बात दोस्तों हम लोग यहां पर बनाएंगे माउथ एंदेन आफ्टर हम लोग इसे कंप्लेट कर लेंगे तो आपने देखा यह कितना इजी है और मेरे साथ अगर आप बनाते हो तो और भी जादा इजी हो जाएगा क्योंकि आपको मैं खुद गाइड कर रहा हू मैं दोनों लेबलिंग इसलिए दिखा दूँगा क्योंकि दोस्तों यह औरेडी बहुत जादा टाइम ले लिया तो अब आपको पैंसिल यूज़ करना और इसे लेवल भी कर लेना और साथ-साथ में एक चीज़ा आप कभी मत भूलिएगा वह क्या है जानते हो एरो करना कि यह प्रोसेस कहां से हो रहा और कैसे जा रहा है अगर आप इससे छोड़ देता हो तो इससे आपका मार्क्स भी कर जाएगा तो यह भी मैं आपको यहां पर बना के इसलिए दिखा रहा हूं ताकि आप भी मेरे साथ इससे बना के कम्प्लेट कर लो जन आफ्टर दोस्तों हम लोग से लेवलिंग करेंगा तो चलिए मैं इमेज आपको यहां पर दे देता हूं आप हिंदी में और इंग्लिस में दोनों में लेवलिंग कर सकते। अगर आप हिंधी मीतियम हैं तो Hindi में English medium में हैं तो English में तो आप इसे labeling कर के अच्छे तरह से यहां पर नेम लिख ले और नेम लिखने का बात दोस्तों से समिट करें तो मैं मिलता हूं दोस्तों नेक्श वीडियो में अगर आप नहीं हैं ने करना है तो जलुर से जरूर को सबस्क्राइब कर कि जाना कि मैं ऐसे तील सारे वीडियो से आपके लिए लाते रहां तो यह रहा का इमेज जो आपको लेवलिंग करना सर जा ज्लदी से लेवलिंग कर ले और धेट सारे वीडियो मैंने और क्लास 10 का बनाया है 11 का भी बनाया तो जल्दी से जाके मेरे चैनल में चेक करें और 12 का भी मिल जाएगा आपको तो बिलते हैं दोस्तों नेक्ट वीडियो में ओके बाई टेक क्यर हव ग्रेट डे